दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में किसी भी ऐप की कोई नोटिफिकेशन अगर आती है तो उसका जो कंटेंट होता है वो आपको नहीं दिखाता है home screen पे या फिर notification bar में। ओके, तो आप ये कैसे सही करेंगे इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको जाना है अपने फोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहां पर नीचे की ओर आपको स्क्रॉल करना है। नीचे की ओर स्क्रॉल करते ही एक ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करिएगा। उसके बाद ऐप लॉक पे क्लिक कर लीजिएगा। ऐप लॉक पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, जो भी आपका ऐप लॉक का पासवर्ड हो वो यहाँ पर डाल दीजिएगा। और पासवर्ड डालने के बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, want to hide sensitive notifications का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करिएगा। उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहां पर कुछ ऐप्स आपको दिखा रहा होगा जिनमें आपका ये ऑन होगा। जैसे मेरे में एक ही ऑन है, आपके में हो सकता जो भी ऐप हो सबका यहाँ पे ऑन हो। तो आपको करना क्या है, आपको इनको क्लिक करके यहां पर बंद कर देना है। ओके, अब जैसे ही आप ये बंद कर देंगे तो नोटिफिकेशन जब भी आएगी तो नोटिफिकेशन का कंटेंट भी आपको दिखाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।